नमस्कार आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 12 मिलियन ब्लैक वॉइसेज यानि ब्लैक अश्वेत लोगों को बोलते हैं निग्रो शब्द है उसके लिए तो मिलियन दसलाग को बोलते हैं 12 मिलियन यानि 12 मिलियन काली या अश्वेत आवाज हैं यानि ब्लैक लोगों की आ परंपरा रही थी पहले गुलामी की प्रता रही थी गुलाम के रूप में खरीदा बेचा जाता था इन निक रोज को और बड़ी ही दुर्दशा रही थी बहुत बुरी कंडिशन्स रही थी इन लोगों की जैसे हमारे भारत में भी जो शुद्र लोग थे चार वर्णों में बाटा गया था समाज को ब्रहमार्ण शत्रिय वहशे और शूद्र तो जैसा एक अमानवी वेवहार शूद्र लोगों के साथ हुआ वैसा ही बलकि उससे ज्यादा बहत्तर जो वेवहार है वो गुलामों के साथ हुआ यूरोप में तो ये उन्ही गुलामों की आ लेकिन उनके साथ होने वाला अन्याय खतम नहीं हुआ है वो होता भी नहीं है समाज आसानी से बदलता नहीं है अपनी विचार धाराओं को तो चलिए सुनते हैं रिचर्ड राइट की आवाज में यानि रिचर्ड राइट जो लेखक है जिसने ये लिखा है ये एक किताब है जिसमें के बहुत सारी तस्वीरें हैं फोटोग्राफ्स हैं और उनका डेस्क्रिप्शन है तो उसी किताब का एक अंश है जो आप आज मेरे साथ पढ़ने वाले हैं दवर्ड नीग्रो ये जो नीग्रो शब्द है दटर्म एक ऐसा शब्द बाइविच जिसके द्वारा ओरली मौखिक रूप से और इन प्रिंट या फिर लिखित रूप में वी ब्लैक फॉक हम काले लोग इन दा यूनाइटे स्टेट्स यानि सन्युक्त राष्ट अमेरिक को बोला जाता है यूनाइटे स्टेट्स और यूके यूनाइटे किंग्डम इंग्लेंड को बोला जाता है यू एस ए यूनाइटे स्टेट्स ऑफ अमेरिका तो इन दा यू एस यूनाइटे स्टेट्स यानि अमेरिका में आर यूजुली डेजिगनेटे यूजुली प्र यह एक वर्णन है यानि हम काले हैं तो हमारा यह description नहीं है निग्रो जो शब्द हमें दिया गया है ना तो हमारा नाम है और ना ही हमारा description है बट बलके a psychological island एक psychological मने मनोवग्यानिक island दीप है एक मनोवग्यानिक दीप है whose objective form objective होता है वस्तुपरक form आकार यानि जिसका के जो objective form है यानि वस्तुपरक आकार है रूप है जिसका is the most unanimous fiat ये एक most मने सबसे ज्यादा unanimous मत होता है जो एक मत से दिया गया सब की opinion मिला कर जब कोई काम होता है तो वो unanimous कहलाता है तो ये एक सर्वसमती से दिया गया fiat मने order है आग्या है command है in all American history पूरे अमेरिका के इतिहास में a fiat एक ऐसा आदेश but rest जिसको के संबल दिया गया है बल दिया गया है पाला पोस आ गया है by popular and national tradition popular माँने लोग पर्या नेश्ट्रिय ठाडिशन माँने परंपरह यह नि लोग परिया और राश्ट्रिय परंपरहों के द्वारा इस fiat को इस command को बल दिया गया है एंड रिटिन डाउन और लिखा गया है in many state and city statutes, in many मने बहुत सारे state मने राज्य के and city और शेहरों के statutes मने नियमों में, कानूनों में, of yet, एक ऐसा आदेश which, जो के artificially, यानि करतिम रूप से, बनावटी रूप से and arbitrarily, arbitrarily मतलब कि जो शंका से भरा हुआ होता है, शक से भरा हुआ होता है, जिस पर कोई निर्ने नहीं किया जा सकता है, ऐसी चीज़े arbitrarily कहलाती है, या फिर मनमाने धंग से जो काम किये जाते हैं, वो भी arbitrary कहलाते हैं, तो यहां मनमाने धंग से ही ज़्यादा सही अर्थ होगा, and arbitrarily यानि मनमाने धंग से defines, मानि परिभाशित करता है, यह जो शब्द है, मनमाने धंग से हमको परिभाशित करता है, regulates, नियंतरित करता है and limits और सीमित करता है in scope, scope होता है मदब संभावना possibility तो संभावना को of meaning अर्थ की the vital contours of our lives the vital मने संजी सजीव और contours होते हैं सीमाए of our lives हमारे जीवन की तो ये जो शब्द है हमारे जीवन की सीमाओं को मदब के limited करता है, सीमित करता है and the lives और जीवन को भी सीमित करता है of our children, हमारे बच्चों के and our children's children और हमारे बच्चों के बच्चों के कुछ बच्चों का कहना है अक्सर message भी आते रहते हैं कि एक बार में पूरे sentence को पढ़कर आप उसका अर्थ बताए अब आप ये देखिए कि ये जो sentence है यहां से शुरू हुआ, the word से लेकर और खतम हुआ, children's children एक बार आप खुद कोशिश करके देखिए पूरे sentence को एक बार में पढ़िए और पूरे sentence को एक बार में हिंदी बोल के देखिए क्या ये संभव है, इतने बड़े-बड़े sentences का meaning एक बार में बोलना, पूरे sentence को ही एक बार में बोलना असंभव है और उस sentence का meaning बोलना भी एक बार में असंभव है, तो बच्चों मेरा यही तरीका है, मैं आपको एक-एक word का meaning बताती हूँ और आप को समझ में आना चाहिए एक-एक word का meaning सुनने के बाद चलिए आगे देखते हैं दा आइलेंट एक ऐसा दी within whose confines within मने अंदर, whose मने जिसके confines मने सीमाओं में, जिसकी सीमाओं के अंदर we live, हम रहते हैं, is anchored यानि ये समाया हुआ है in the feelings भावनाओं में, of millions of people, लाखों लोगों की million मैंने आपको बताया, ये 10 लाख को बोलते हैं तो लाखों लोगों की भावनाओं में ये जो island है, ये जो deep है, या फिर ये जो शब्द है निग्रो समाया हुआ है and is situated और ये इस्थित है in the middest माने बीच में, of the sea समुद्र के, of white faces सफेद चेहरों के we meet each day जिनसे हम प्रते दिन मिलते हैं and or by and large कुल मिला कर as 300 years यनि 300 साल of time 300 साल के समय ने has born our nation हमारे देश को born माने ले गया है ये जो 300 साल का समय है हमारे देश को ले गया है into the 20th century 20 मी शताबदी में its rocky boundaries its मने इसकी rocky मने चट्टानी boundaries have remained मने रही है unyielding unyielding वो होती है जो के रास्ता नहीं देती तो कभी रास्ता न देने वाली कभी न जुकने वाली to the waves उन लहरों के लिए of our hopes हमारी उम्मीदों की that dash जो की टकराती है against it इससे तो ये जो 300 साल का समय है जिसमें हमको गुलामी के रूप में मलब रखा गया था तो इस समय के दोरान इस देश की जो दीवारें रही हैं जो चट्टानें रही हैं उनसे हमारी भावनाएं टकराई हैं waves of our hopes हमारे भावनाओं की लहरें टकराई हैं लेकिन ये जो चट्टाने हैं वो अनिहिल्डिंग रही हैं यानि अपनी जगह से हिली नहीं है मतलब कि हमारे प्रती समाज का द्रिश्टिकॉन बिलकुल भी नहीं बदला है the steep cliffs steep मने ढलू cliffs मने चट्टाने of this island इस दीब की are manifest manifest मने उजागर हैं दिख रही हैं सामने हैं on the whole कुल मिला कर in the conduct means आचरण में व्यभार में of whites गोरे लोगों के towards us हमारे प्रती ryr means हर समय हर घंटे a conduct एक ऐसा व्यभार which tells us जो हमको बताता है that के we possess no rights हमारे पास कोई अधिकार नहीं है commanding respect यानि सम्मान पाने के हमारे पास सम्मान पाने का कोई अधिकार नहीं है that के we have no claim हम कोई दावा नहीं कर सकते to pursue happiness pursue माने पीछा करना होता है तो पीछा करना मलब प्राप्त करना ही हुआ यहां पर to pursue happiness यानि प्रसन्यता प्राप्त करने का खुशी प्राप्त करने का हम कोई दावा नहीं कर सकते in our own fashion means अपने खुद के तरीके से that के our progress हमारी तरक्की हमारी प्रगती towards civilization सभ्यता की तरफ constitutes बनाती है an insult एक बेज़ज़ती that जो के our behavior हमारा व्यभार must be kept रखा जाना चाहिए firmly द्रणता से within an orbit एक orbit के अंदर orbit होती है जिसे अर्थ है वो अपनी orbit में घूमती है सारे ग्रहे अपनी orbit में घूमते तो जो एक निश्चित रास्ता होता है तो उसी orbit में उसी निश्चित सीमा में रखा जाना चाहिए branded as inferior जिसपर के brand जिसको किया जाएगए यानि जिसपर के level लगाया जाएगा जिसपर एक चसपा किया जाएगा as inferior कि हम लोग जो है वो inferior हैं, काले लोग inferior हैं, तुछे हैं, नीचे हैं, कमतर हैं, that we must be compelled कि हमको बात देखिया जाना चाहिए to labor, काम करने के लिए, मजदूरी करने के लिए add the best means आदेश पर of others, दूसरों के, that कि as a group, एक समू के रूप में we are owned यानि हम को रखा जाता है, own माने मालिक होना, तो हमारे मालिक हैं by the whites, यानि जो गोरे लोग हैं, तो गोरे लोग हमें एक ग्रूप के रूप में वो हमारे मालिक हैं, and or that manliness के मरदानगी, on our part, हमारे part पर, यानि हम लोग अगर मरदानगी दिखाएं, तो फिर उसका क्या होना चाहिए, warrants, हमारे द्वारा दिखाई गई मरदानगी, warrants माने guarantee देती है, instant माने तुरंत, रेप्रिजल माने धंड की, यानि हम लोगों में से अगर कोई जरासी भी हिम्मत दिखाएं, या मरदानगी दिखाएं, तो तुरंत ही उसको दंड मिलना चाहिए, ऐसे यहाँ पर नियम हैं, अमेरिका में, 300 years, जो नियम है, ये लिखित नियम नहीं है, ये जो बताया गया है, लेकिन हर व्यक्ति के, हर गोरे आदमी के दिमाग में ये लिखा हुआ है, कि अगर कोई अश्वेत व्यक्ति, अगर कोई निग्रो हिम्मत दिखाएं, मरदानगी दिखाएं, तो तुरंत उसको दंडित क पिया जाना चाहिए, 300 years, 300 साल, are a long time, यानि लंबा समय होता है, for millions of work, लाखों लोगों के लिए, like us, हमारे जैसे, to be held in such subjection, to be held मने रखा जाना, in such subjection, ऐसी गुलामी में, तो ऐसी गुलामी में, हम जैसे लोगों को 300 साल तक रखा जाना, एक लंबा समय है, so longer time, इतना लंब समय है, that के, perhaps, शायद, scores of years, बीसियों साल, we have to pass, हमें गुजारने होंगे, before, इस से पहले के, we shall be able to express, हम अभिवेक्ट कर सकें, हम बता सकें, यानि जो हमने जहिला है, वो हम, अगर किसी को बताना भी चाहें, तो हम को बीसियों साल लगेंगे, बताने में, what this slavery has done, कि इस क्या किया है, to us, हमारे साथ, for our personalities, क्योंकि हमारी जो व्यक्तित्व हैं, our still numb, अभी भी सुन पड़े हुए हैं, from its long shock, इसके लंबे जटकों से, यानि गुलामी के दोरान हमको जो जटके दिये गए हैं, जो शौक दिये गए हैं, उनसे हमारे personalities, अभी भी, हमारे जो व्यक्त जब ये सुन पन, leaves, छोड़ेगा, our souls, हमारी आत्माओं को, we shall yet have to feel, हमें फिर भी, महसूस करना होगा, and give a trance, और, a trance बने, कहना, अभी व्यक्ति देनी होगी, कहना होगा, to the full pain, we shall inherit, उस पूरे दर्द को, जो हमको मिला है, हमको विरासत में मिला है, उस दर्द को, कहने के लिए, हमको बीसियों साल चाहिए, क्योंकि हमारे जो शरीर है, हमारी जो आत्माओं है, हमारी जो जीव है, सुन पड़ चुकी है, more than one half of us, यानि हम मैंसे, आधे से ज्यादा, black fog, काले लोगों मैंसे, in the United States, यानि अमेरिका में, our tillers, किसान है, off the soil, खेत को जोतने वाले, till मने, जोतना, तो tillers of the soil, यानि खेत जोतने वाले लोग है, and three-fourths, और तीन चौथाई, of those of us, हम मैंसे, who till the soil, जो के खेत जोतते हैं, are sharecroppers, sharecroppers वो हते हैं, जो के बटाई पर खेती करते हैं, and deliverers, और दिहारी मजदूर है, the land we till, वो जमीन जिसको हम जोतते हैं, is beautiful, खुबसूरत है, in red and black and brown clay, और उसकी जो मिटी है, वो लाल रंग की, काले रंग की, और brown कत्था ही रंग होता है, तो इन रंगों की है, वो मिटी, with fresh and hungry smells, जिसकी के fresh ताजी, hungry, मने भूख लगाने वाली smell, खुश्बू आती है उसमें से, with pine trees and palm trees, और उस जमीन पर palm trees है, pine trees है, ताड के पेड है, और with rolling hills, यानि घूमती हुई, चारो तरफ चाही हुई, hills पहाडियां है, and swampy delta, swampy मतलब दलदली delta है, and unbelievably, believe मने विश्वास करने लाइक और unbelievably, अविश्वास नहीं है, जिस पर विश्वास नहीं किया जा सकता, इतनी fertile land है, इतनी उपजाओ जमीन है, bounded, जो कि घिरी हुई है, on the north, उत्तर की ओर से, by the states, राजियों से, कौन-कौन से राजियों से उत्तर में घिरी हुई है, Pennsylvania, Ohio, Illinois, इनके नाम याद कर लीजिएगा, ये आप से questions में पूछा जा सकता है, कि नॉर्थ में घिरी हुई है, Pennsylvania, नोट कर लीजिएगा, Ohio, Illinois, and Indiana, इन राजियों से घिरी हुई है, नॉर्थ में, on the south, दक्षण में, by the Gulf of Mexico, Mexico की खाड़ी से, on the west, पश्चिम में, by the Mississippi River, Mississippi नदी से, and on the east, और पूरव की ओर, by the Atlantic Ocean, तो सारी दिशाओं को याद करना है आपको, और किस-किस दिशा में, किस-किस चीज से घिरी हुई है, वो जगह, वो आपको याद रखना है, ये short answer type questions, या multiple choice questions में, आप से पूछा जा सकता है, आर सदर्न स्प्रिंग्स, हमारे जो दक्षन के स्प्रिंग होते हैं जढने, आर फिल्ड भरे हुए हैं, with quiet noises, quiet मने शांत, noise मने शोर, तो ये एक तरीके से oxymoron भी हुआ, शोर कैसे quiet हो सकता है, और जो quiet है वो शोर कैसे हो सकता है, लेकिन वो धीमी धीमी आवाज आती रहती हैं, south से spring की, जढनों की, तो our southern springs are filled with, हमारे दक्षन के जढने भरे हुए हैं, with quiet noises, शांत, शोर से, and scenes of growth, और द्रिश्यों से of growth मने पैदावार के, apple birds, save की कलियां, laugh, हसती हैं into blossom, फूलों के रूप में, यानि कलियां, खिल कर फूल बनती हैं, और हसती हैं, save की कलियां, honey circles creep up the sides of houses, honey circles यानि जो शहर चूसने वाले हैं, ये तो इसका शाब्दे कर्थ हुआ, लेकिन honey circles भावरों के लिए या उनके लिए नहीं आया यहां पर, वैसे तो इसका जो शाब्दे कर्थ हुआ तो फिर निकलेगा, मधुमक्खी और भावराल, जो के फूलों का रस चूसते हैं, लेकिन यहां पर honey circle एक लता है, बेल है, जिस पर के फूल खिलते हैं, creep up, मने rankty रहती हैं, creepers होती हैं लताएं बेलें, तो creep up, rankty हुई चड़ जाती है, the sides of our houses, the sides of houses, यानि घरों के चारों ओर, यानि दीवारों के सारे सारे चड़ जाती हैं, यह लताएं, sun flowers, यानि सूरज मुखी के फूल, nod, मने सिर हिलाते हैं, in the hot fields, गर्म खेतों में, from mossy tree to mossy tree, mossy मतलब जिन पैके काई जम जाती है, बारिश होती है, पानी बरसता है और फिर होसे, काई जम जाती है, तो काई लगे हुए पेड़ों से, मतलब यहां से वहां तक फैले होता हैं, mossy tree to mossy tree, oak, em, below, aspen, sikamore, यह सब पेड़ों के नाम हैं, जो अमेरिका में मिलते हैं, बलूत का पेड़ है, em, below, aspen, sikamore, dogwood, cedar, walnut, ash, and hickory, यह सब पेड़ों के नाम हैं, यह आप नोट कर लीजेगा, क्योंकि एक दो बार ऐसे questions आये हैं, यह वाला तो खर हमारे यहां prescribed भी नहीं है, dream children में से आये थे, exam में question, dream children में कई तरीके के वहां फलों के नाम दे रखे थे, जो Charles Lamb का essay है, dream children, और exam में question आया था, कि इन में से कौन से फल का नाम नहीं आया है, dream children जो essay है, तो आपसे भी essay पूछा जा सकता है, कि इन में से कौन से पेड़ का नाम नहीं आया है, तो यह सारे पेड़ों के नाम आप नोट कर लीजेगा, bright green leaves, bright मने चमकती हुई, green मने हरी लीपतियां, चमकदार हरी पतियां, jet from a million branches, jet from, jet का मतलब होता है, निकलना, यानि इतनी सारी हरी चमकीली पतियां निकलती हैं, from a million branches, लाखों शाखाओं से, to form, मतलब form मने बनाना और बनाती है, an awning, एक ऐसा, awning होता है, canopy या चाता जैसा बना देती हैं, एक दम चाही देती हैं, तो उसको awning बोला है, चाते को, जो पतियां बनाती है, that tries to shield, जो कोशिश करता है, ये जो awning है, ये जो चाता है पतियों का, कोशिश करता है, to shield, मने सुरक्षा करने की, and shade और चाया देने की, the earth, धरती को, blue and pink, नीले और गुलाबी, kites, पतंगे, of small boys, छोटे windy year, यानि wind माने भी हवा होती है, और year माने भी हवा होती है, लेकिन wind वो जो चलती हुई हवा है, उसको बोलते हैं, और air तो हर जगे होती है, बंद कमरे में भी air होती है, तो वो जो चलती हुई हवा है, उसमें बच्चों की पतंगें उड़ती है, In summer, गर्मी में the magnolia trees, magnolia के जो पेड़ हैं, fill भर देते हैं, the countryside, पूरे देहात को with sweet scent, मीठी खुशबू से for long miles, लंबे-लंबे मीलों तक, मीलों दूर तक, वो अपनी खुशबू से भर देते हैं, magnolia. Days are slumberous, जो दिन होते हैं, वो slumberous, जब आराम, चैन पड़ जाता है न, तो नीन सी आने लगती है, जब अच्छी परिस्तियां होती है, जिसे जब ठंड पड़ रही है, और आपको जरासी रजाई में घुसने को मिल जाए, तो किसी नीन आने लगती है, या वैसे गर्मी, और जो आकाश है, वो उंचा होता है, और चाया रहता है, भरा रहता है, clouds, बादलों से, that ride fast, जो के बहुत तेजी से उड़ते रहते हैं, at midday, दो पहर में, the sun blazes, सूरज चमकता है, and bleaches, और सुखा देता है, the soil, मिट्टी को, butterflies, तितलिया, flit through the heat, फुदकती रती है, उड़ती रती है, through the heat, गर्मी में, wasps, बर्रेया, sing there, sing मने गाती है, there, अपना शार्थ तीखा, straight lines, सीधी पंक्तिया, मत्दब के, उनका अपना गीत है, हर कीडे मकोडे का सबके अपने अपने गीत हैं, तो वो अपने गीत गाती है, सीधी सीधी lines में, birds, fluff, और जो चिडियां है, पंक फरफडाती है, and flounce, और उड़ती है, flounce आप कह सकते हैं, जटके से उड़ना, एकदम से उड़ जाती है, पंक फरफडाती हुई, piping in querulous joy, piping मने वो भी अपने गीत गाती है, अपने सोर लगाती है, in querulous joy, यानि शोर मचाते ह हुए आनंद से शोर मचाती हुई, वो भी अपने गीत गाती है, nights are covered, और जो राते हैं, वो धकी होती है, with canopies, canopy वो ही चाता हुआ, जैसे चातों से धकी रहती है, sometimes कभी-कभी blue, नीले, and sometimes कभी-कभी black, काले, तो बादल चाहे रहते हैं, कभी काले, नीले, ऐसे canopy की तरह, च stars, that sag low, जो के नीचे लटक जाते हैं, with ripe, मने पके हुए and nervous, और उदास stars तारे, तो तारे भी अजीव से उदास से ऐसे दिखाई देते हैं, पके हुए दिखाई देते हैं, यानि कि जो आकाश में, उनका रंग, लाल, पीला, ऐसे दिखाई देते हैं, पके हुए फल होते है तो उनका किसी का रंग पीला होता है, किसी का लाल होता है, तो ऐसे stars दिखाई देते हैं, the throaty boast of frogs throaty मने जो गला भर रहा जाता है आप लोगों का वी गला बैठ जाता हमारा वी गला बैठ जाता सर्दी से तो वो throaty boast मने दः़ार of frogs मने मेढकों की तो मेढकों का तो आप टर रहा थे कोई आदमी वैसे भी बोल ला हो तो हम कहते हैं कि काय को टर रहा रहे हो तो जो मैढकों की भारी आवाज फोस्ट उनकी दहार और फ्रॉक्स मैढकों की momentarily यानी हर पल drowns out माने दुबा देती है the call means आवाज को end counter call और बदले में दी गई आवाज एक दूसरे को ऐसा लगता है एक of crickets मने जीमरों की तो एक जीमर बोलेगा फिर दूसरा जीमर बोलेगा फिर पहला जीमर बोलेगा तो ऐसा लगता जैसे call और counter call चल लए हो बाची चल लए हो उनकी आपस में तो जो जीमरों की आवाज है उनको मैढकों की आवाज दबा देती है इन ओटम पतज़र में दा लेंड इस जो जमीन होती है एफायर जलने लगती है विद कलर रंगों से रेड एंड ब्राउन लाल और कत्थाई लीवस पत्तियां लिफ्ट उड़ती हैं एंड फलटर और फरफराती हैं ड्राइली सूख कर बिकमिंग एंटेंगल्ड और वो उलस्ती हैं इन दा इस्टिफ ग्रास इस्टिफ मने कठोर घास से एंड कॉर्ण स्टाक्स कॉर्ण मने अनाज होता है इस्टाक्स उसके पेड़ अनाज के पेड़ों से या फिर जैसे अनाज को काट लेते हैं तो उसको ठूंट रह जाते हैं वो भी स्टॉक कहलाते हैं तो अनाज के पेड़ों से उलस्ती हैं cotton is picked cotton root is picked चुनी जाती है रूई का फूल खिलता है और फिर उसमें से रूई लोग बीनते हैं तो cotton is picked, रूई को चुना जाता है, and gin. Гिं का मतलब होता है, रूई में दाने होते हैं, चिन्हें, बिनौले बोलते हैं. और उनको अलग करने का जो process है, वो gin कहलाता है. तो रूई को चुना जाता है और उससे बिनौले अलग किये जाते हैं यानि बीज अलग किये जाते हैं केन गन्ने को बोलते हैं गन्ने को पेरा जाता है क्रश्वने उसको पेरा जाता है कोलु में एंड इस जूस और उसका जो रस है इस सिमर्ड डाउन इन्टू मोलैसे उसको मदब कि सिमर उसको खुलाया जाता है गाढ़ा किया जाता है, into molasses, उसका गुड बनाया जाता है, कोलु चलते हैं, कोलु पर गन्ना पेरा जाता है, गन्ने का गुड बनाया जाता है, yams are grabbed out, yams एक फल जैसा होता है, वो जमीन के अंदर से निकलता है, तो उसको उखाड़ा जाता है, grabbed out of the clay, मिट्टी से उखाड़ जाता है, hawks are slaughtered, hawks सूर को बोलते हैं, are slaughtered, मने उनको काटा जाता है, सूर का पालन होता है, और सूरों को फिर काटा जाता है, and cured in lingering smoke, cured मने उनको पकाया जाता है, उनके मास को पका कर, lingering मने ठहरे हुए, smoke मने धुए में, धुए में आग में पकाया जाता है, उसको प्रिजर किया जाता है कॉर्ण इस हस्ट कॉर्ण मने अनाज और हस्ट होता है उसके अनाज के ऊपर का जो छिलका होता है उसको अलग करना और अनाज को उसमें से निकालना तो अनाज को पीट के उसका छिलका अलग किया जाता है and ground और उसको पीसा जाता है into meal मने आटे के रूप में meal मने वैसे भोजन होता है लेकिन यहाँ आटा आएगा at twilight यानि संध्या के समय twilight दो बार होती है एक तो सुभह भी होती है रात और दिन मिलते हैं और शाम के समय भी रात और दिन मिलते हैं तो यहाँ पर संध्या वाल आई है तो twilight में यानि गोधुली की बेला में the sky is full of आकाश भरा होता है wild geese जंगली बतक विंगिंग उरती हुई ever हमेशा southward दक्षिन की ओर तो यह देखिए note करिएगा कि जो wild geese हैं वो किस तरफ उरती है southward यह multiple choice questions ऐसे तरीके से पूछ लिए जाते हैं इसलिए आपको chapter को बहुत minutely पढ़ना होता है and bats jerk और bats मने वो होती है चमगादर जर्क मनी जटके खाते हुई निकलती है through the air हवा में देखा हुआ अचानक से उड़के आती है चमगादर शाम के समय at night रात में the winds blow हवाएं चलती है free आजादी से खुब तेज हवाएं चलती है रात को in winter सरदियों में the forest, jungle, resound मनी गूंशते हैं with the bite यानि काट से of steel axes यानि लोहे की कुलहरियों की आवाज से वो काटती है न पीड़ों को eating into जो के खा जाती है tall trees, लंबे लंबे पीड़ों को as men gather जब कि मनुश्य इकठे होते हैं या इकठा करते हैं would, लकडी for the laden days of cold laden माने भारी दिन होते हैं of cold सरदी के लोग लकडियों को पीड़ों को काट काट के लकडिया इकठा करते हैं भारी दिनों के लिए, सरदियों के दिनों के लिए तो खुब कुलारियों की आवाजें आती है the guns of hunters, शिकारियों की बंदू के snap and crack, वो चटकती हैं और मलब धायनाय करती है बंदूकों की आवाज आती है fire की आवाज आती है long days, लंबे दिन of rain, बरसाद के कम आते हैं and are swollen creeks, rush और हमारे swollen फूले हुए, यानि उफनते हुए creeks, मने आपके सकते ना ले, rush दोड़ते हैं to join मिलने के लिए a hundred rivers, सेकड़ों नदियों से that wash across the land, जो के धरती के wash across मैंने बहती है धरती से होकर उस जमीन से होकर बहती है तो उन नालियों में जाकर मिलने को सेकड़ों नाले दोड़ते हैं and उन नदियों में मिलने के लिए and make great harvards or make बनाते हैं great बड़े-बड़े harvards, बंदरगा, where जहां they feed वो पोशित करते हैं या पानी देते हैं the gulf, यानि खाड़ी को और the sea या समुद्र को यानि जो बड़े-बड़े नाले हैं वो जाकर नदियों में मिल जाते हैं और नदियां जाकर समुद्र में मिल जाती हैं वहां बड़े-बड़े बंदरगाहा बनते हैं खाडियों में या समद्रों में occasionally कभी कभी the rivers नदियां leave their banks leave मने उचल जाती है overflow कर जाती है their banks अपने किनारों से यानि बहुत ज़्यादा पानी होता है तो वो किनारों से बाहर निकल ज़्यादा है पानी and leave और छोड़ देती है new thick layers नई मोटी पढ़ते है of silt रेती की to enrich बने सम्रिद बनाने के लिए और उपजाओ बनाने के लिए the earth जमीन को and then और तव the look of the land जमीन का द्रिश्य जमीन का नजारा is garish आप भूरा कह सकते हैं garish भूरा हो जाता है bleak बेरंग हो जाता है suffused with suffusement बने बहर जाता है of first day stillness यानि शुरुवाती दिनों की शांती से strangeness विचित्रता से and awe एक डर से यानि बड़ी अजीब सी हालत हो जाती है वहाँ का जो नजारा है एकदम से अलग सा हो जाता है जब बाढ़ आ जाती है और नदियां overflow हो जाती है नुकसान तो यह होता है घरवार में भी पानी भर जाता है कुछ लोग डूब जाते हैं बह जाते हैं लेकिन वो जो बाढ़ है आती है वो अपने साथ बड़ी उपजाव मिटी भी ले कर आती है तो जमीन को जहां पर आती है बाढ़ उस जमीन को बड़ी उपजाओ बना देती है बट लेकिन weather in spring और summer और autumn और winter चाहे spring यानि बसंद का मौसम हो, summer गर्मी हो autumn पतज़ड हो और winter या फिर सर्दी हो time slips past us time, summer, slips सरकता है past us हम से, हमारे करीब से होकर remorselessly, बिना किसी अफसोस के समय गुजरता जाता है and it is hard और ये बड़ा मुश्किल है to tell बताना of the iron उस लोहे के बारे में that lies जो पड़ा हुआ है लेटा हुआ है बिनीत the surface यानि सतह के नीचे बिनीत मने नीचे सर्फेस सतह of our quiet dull days हमारे जो शान्त उबाव दिन है उनके नीचे जो लोहा गर्म खोलता हुआ लावा जो पड़ा हुआ है उसको बताना बड़ा मुश्किल है to paint the picture तस्वीर को खीचना तस्वीर को बनाना of how कि कैसे we live हम रहते हैं on the tobacco, cane, rice and cotton plantations tobacco तमाकू होता है cane गन्ना होता है, rice चावल होता है cotton कपास होती है तो इनके plantation मने खेतों में उनके farm में हम कैसे रहते हैं इसकी तस्वीर बनाना is वो है to compete मने प्रतिसपरधा करना rivalry करना with mighty artists बड़े बड़े कलाकारों से ताकतवर कलाकारों से प्रतिसपरधा करना होगा rivalry करना होगा अगर हम तस्वीर खींचना चाहें कि हम कैसे रहते हैं उनके तों में the movies बने film है the radio the newspapers अखवार the magazines पत्रेकाए and even the church और यहां तक कि church के साथ भी हम rivalry कर रहे होंगे competition कर रहे होंगे अगर हम यह बताना चाहें इन सब के साथ competition करना होगा अगर हम यह बताना चाहें कि हम वहां रहते कैसे हैं they have painted उन्होंने चित्रित की है यानि इन सब ने movies ने film ने radio ने newspapers ने magazines ने और यहां तक कि church ने paint की है one picture एक तस्वीर charming जो बड़ी खुबसूरत है आकरशक है idyllic idyllic भी वही होता है जो जहां पर हरयाली दिखाई जाती है हरी भरी तस्वीर romantic बड़ी कल्पनाओं से भरी हुई खुबसूरत सी तस्वीर but we live another लेकिन हम एक दूसी तस्वीर जीते हैं यहां जो दिखाई जाती है फिल्मों में जो दिखाई जाती है खेतों की एक तस्वीर दिखाई जाती है जो बड़ी खुबसूरत होती है गाउं अगर दिखाई जाते हैं फिल्मों में तो बड़े खुबसूरत से गाउं दिखाई जाते हैं लेकिन जो वास्तविकता है वो दूसरी होती है लेकिन हम जो जीते हैं वो दूसरी ही तस्वीर जीते हैं जमीन के मालिकों के डर से भरी हुई बोइंग एंड ग्रिनिंग बोइंग मने सर जुकाते हुए एंड ग्रिनिंग और मुस्कुराते हुए when we meet जब हम मिलते हैं white faces सफेद चेहरों से यानि गोरे लोगों के चेहरों से गोरे लोगों जब हमारे सामने हों तो हमें उनके सामने सिर जुकाना होता है और मुस्कुराना होता है toiling मेहनत करते हुए from sun to sun यानि सुभह से शाम तक सूरज निकलने से सूरज डूबने तक living रहते हुए in unpainted जो बिना paint हुए बिना पुताई के wooden लकडी के shacks यानि आप कह सकते हैं जो huts हैं ऐसे बना दिये जाते हैं एक के उपर एक तखते रखके लकडी के shacks बना दिये जाते हैं मदब के जुपगी जौपड़ी यह आप कह सकते हैं that sit casually जो के sit मने रखे होते हैं casually यूँ ही ऐसे ही बेतरतीब and in securely और असुरक्षित रूप से upon the red clay लाल मिट्टी के उपर यानि मिट्टी और लकडी से ऐसे ही घर्मना दिये जाते हैं बेतरतीब से और उन पर पेंट तो कोई होता नहीं है और उन ही में हम रहते हैं in the main मुख्य रूप से we are different हम अलग हैं from other folk दूसरे लोगों से in that इस बात में when जब an impulse एक भावना moves us हमारे अंदर घूमती है हमारे अंदर पैदा होती है when we are caught जब हम फसे होते हैं in the throws मने बहाव में of inspiration प्रेणा के जब हमारे अंदर कोई प्रेणा जगती है कोई भावना जगती है when we are moved to better our lot when we are moved जब हमारी इच्छा होती है जब हमारे मन में आता है to better मने बहतर बनाने का our lot अपने भागय को कभी-कभी हमारे मन में आता है कि हम भी पढ़ें, लिखें, आगे बढ़ें कुछ business करें कहीं अच्छे offices में नौकरी करें ऐसा कुछ हमारे दिमाग में जब आता है, हमारे मन में आता है we do not ask ourselves तो हम अपने आप से ये नहीं पूछते can we do it क्या हम ये कर सकते हैं बट बलके हम ये पूछते हैं अपने आप से will they let us do it क्या वो हमें ऐसा करने देंगे यानि करने की चमता तो है ये हमें नहीं अपने आप से पूछा होता कि हम ये कर सकते हैं बलके हम ये सोचते हैं क्या गोरे लोग हमें ऐसा करने देंगे? मालिक लोग हमें ऐसा करने देंगे? Before, इससे पहले के We black folk, हम काले लोग can move यानि हिल सकें, कुछ और सोच सकें, काम कर सकें We must first look into तो हमें पहले देखना होता है The white man's mind गोरे लोगों के दिमाग को To see, देखने के लिए What is there? कि वहाँ क्या है? गोरे लोगों के दिमाग में क्या है? पहले हमको ये देखना होता है To see, ये देखने के लिए What he is thinking? कि वो क्या सोच रहे हैं? गोरा लोग, गोरा आदमी हमारे बारे में क्या सोच रहा है? And the white man's mind और गोरे आदमी का दिमाग is a mind वो एक ऐसा दिमाग है That is always changing जो के हमेशा बदलता ही रहता है In general, सामने रूप से There are three classes तीन वर्ग हैं of men लोगों के एववस हमसे उपर अब ये आपको याद रखना है ये भी question पूछा जाता है के तीन लोग कौन कौन से है तीन वर्ग कौन कौन से है तो ये आप note कीजिएगा अच्छे से सुनिएगा पढ़िएगा The lords of the land तो पहले हैं The lords जानी मालिक of the land जमीन के operators of the plantations जो के operator होते हैं जो के देखवाल करते हैं of the plantation यानि जो पेड़ लगाई जाते हैं पौधे लगाई जाते हैं खेती जो की जायती है फसलें लगाई जाती है उनके वो मालिक होते हैं यानि उनके operator होते हैं उनको आद देखवाल वो करना उनके हाथ में होता है The bosses of the buildings और फिर boss होते हैं यानि जहां रह रहे होते हैं वहां के boss होते हैं The owners of industry जो के owner मालिक होते हैं of the industry मने जो व्यवसाय है जो द्योग धन्दा है उसके मालिक होते हैं And the vast numbers of poor white workers और एक और वो है एक और वर्ग है जो इनके उपर है The vast number यानि विशाल संख्या of poor white workers गरीब गोरे कामगारों की ये भी उनसे उपर है यानि मजदूर जो के गोरे मजदूर हैं वो भी काले मजदूरों के उपर हैं मजदूर मजदूर बराबर नहीं है वो भी काले मजदूरों से उपर हैं And the vast numbers of poor white workers are immediate competitors जो के हमारे immediate बिलकुल नजदी के competitors यानि प्रतिसपर्धा हमसे करने वाले होते हैं प्रतिद्वंदी होते हैं in the daily struggle रोजाना के संघष में for bread रोटी के लिए तो वो गोरे लोग भी अपनी रोटी के लिए संघष कर रहे हैं over the plantations यानि फसल पर and over us और हमारे उपर the bosses of the buildings और जो building के boss होते हैं इमारतों के जो boss हैं या industry के जो boss हैं उद्योग के जो मालिक हैं land money वो पैसा देते हैं and issue orders और आग्या देते हैं command देते हैं to the lords of the land जो जमीन के मालिक हैं उनको ध्यान रखिएगा बड़ा पेचीदा सा है यह जो पूरा paragraph है और इस पर question जरूर आता है exam में the bosses of the buildings और जो buildings के boss हैं यानि industry के जो मालिक हैं feed upon वो feed upon वो निर्भर होते हैं यानि वो शोशन करते हैं वो पैसा लेते हैं उनकी जो income होती है वो कहां से आती है the lords of the land जो जमीन के मालिक हैं उनसे and the lords of the land और जो जमीन के मालिक हैं feed upon वो निर्भर होते हैं बड़ी लंबी संख्या है एकाई दहाई सैकड़ा हजार दसजार लाख और दस लाख तो पचास लाख यानि 50 lakh landless यानि बिना जमीन वाले भूमहीन poor whites गरीव गोरों पर and upon us और हमारे उपर throwing to the poor whites the scant solace of filching from us अच्छा पूरा समझ में नहीं आएगा बहुत लंबा सेंटेंस है तो मुझे तो तोड़ तोड़ के ही बताना पड़ता है क्योंकि पूरा सेंटेंस आपकी समझ में भी नहीं आएगा एक बार में आप लोग कहते ही हैं कि एक बार में पूरा सेंटेंस की हिंदी बताओ वो संभवी नहीं है यतने लंबे सेंटेंस है तो अब जो lords of the land हैं जमीन के जो मालिक हैं वो निर्भर हैं पचास लाग तो यह हो गए लेंडलेस पूर वाइट्स जो बिना जमीन वाले गरीब गोरे लोग हैं एंड अपॉन अस और हमारे उपर थ्रोईंग डालते हुए तो द़ पूर वाइट्स यानि गरीब गोरों के लिए द़ स्केंट सोलेस स्केंट मने बची कुची सोलेस माने राहत और फिल्चिंग फॉर्म उस यानि फिल्च माने होता है कचोटना फॉर्म उस हमसे हमसे नوच नौच के यानि हमसे भी नौचते हैं ये 50 लाख जो गरीब गोरे लोग है और हम ये 40 लाख हुए हम जो 40 लाख लेंडलेस ब्लैक्स हैं बिना जमीन वाले काले लोग हैं वाट दे पूर वाइट्स जो के गरीब गोरे लोग हैं देमसेल्स आर चीटेड उनको धोखा दिया जाता है उसमें गरीब गोरे लोगों को भी धोखा दिया जाता है आफ़ जो गरीब गुरे लोग हैं वो हम से कचोटते हैं अच्छा है वां हम से कचोटा गरीब गोरे लोगों ने और गरीब गोरे लोगों से कचोटा Lords of the Land ने और Lords of the Land उनसे कचोटा Bosses of the Building देखिए तो एक चेन बन गई जैसे की चेन बनी हुई है तो इसको जड़ा परग्राफ को आप दिहान से देखिएगा एक दो बार दिहान से पढ़िएगा तब आपकी समझ में आएगा और इस पर question ज़रूर आएगा ये ज़रूर ध्यान दखिएगा फिर आगे बढ़ते हैं back of this tangled process back मने पीछे of this tangled tangled मने उल्जे हुए process प्रक्रिया आप आपने देखा ला इससे पहले वाला जो प्राग्राफ है बड़ा उल्जा हुआ प्रोसेस है तो इस उल्जे हुई प्रक्रिया के पीछे is a long history एक लंबा इतिहास है when जब the emancipation proclamation was signed emancipation होता है उद्धार proclamation उद्धोषना यानि हमारे उद्धार की उद्धोषना की गई थी signed उस पर हस्ताक्षर किये गई थे और ये कब हुआ था मैंने आपके लिए डेट लिख लिए है एठारे सो त्रेशर में 1863 में emancipation proclamation पर sign हुए थे उस पर हस्ताक्षर किये गए थे देर वर तो उस वक्त थे सम लगभग फिर वही 40 लाग एक आईदा ही सेगड़ा और चाहे हुए थे अपॉन दा लेंड इस धर्ती पर विच वी हैल्ड टिल्ड जिसको के हमने जोता था अंडर कंपल्शन यानि जवर्दस्ती कंपल्शन होती है जवर्दस्ती फॉर टू एंड हाफ सेंचुरीज यानि धाई शताब्दी तक धाई सो साल तक हमने इस पर खेती की थी और खेती क्या की थी अंडर कंपल्शन दूसरों की घुलामी में जवर्दस्ती संडर्ड सडनली संडर्ड मने अलग करना सडनली अचानक from only relationship एक मात्र संबंध से हमको अलग कर दिया गया with western civilization पाश्चात्य जोत्ते थे और जो पैदावार होती थी वो मालिकों की होती थी we had been allowed हमको अनुमती दी गई to form since our captivity यानि to form बनाने के लिए since our captivity हमारे captivity हमको गुलाम बनाया गया हमको जो पकड़ा गया गुलाम बनाया गया तो यही संबंध बनाने की हमको अनुमती दी गई थी only relationship with western civilization we had been allowed to form तो हमको अनुमती दी गई थी जो संबंध एक मात्र संबंध बनाने की पाश्चत सभ्यता से since our captivity हमारे पकड़े जाने से यानि इन काले लोगों को पकड़ पकड़ कर गुलाम बनाया जाता था फिर उन से खेती करवाई जाते थी our personalities हमारे व्यक्तित्व blighted दुन्दले हो गए थे by 250 years यानि 200 साल के off servitude गुलामी के द्वारा तो 200 साल की गुलामी ने हमारे व्यक्तित्वों को बिलकुल कालिख पोद्दी थी उन पर धुन्दला कर दिया था पास रखने के our wives अपनी पत्नियों को and husbands और पतियों को and children और बच्चों को together साथ in our family units अपनी परिवार के तौर पर यानि जब ये गुलाम खरीदे बेचे जाते थे तो पत्नी को कोई खरीद ले गया पती को कोई खरीद ले गया बच्चों को कोई खरीद ले गया तो सारा परिवार कहीं से कहीं बिखर जाता था तो हमारे अंदर एक उत्सुकता थी के भई हमारी पत्नी हमारे बच्चे हमारे पती सब साथ साथ एक परिवार के रूप में रहें तो इस इच्छा से some of us हमें से कुछ लोग turned back वापस मुड़ गए to the same lords उन्ही मालिकों के पास of the land जमीन के who had held us जिन्होंने हमको रखा था as slaves गुलामों के रूप में and begged और हम लोगों ने भीक मांगी for work काम की यानि आजादी मिल गई गुलामी प्रथा खतम हो गई तो भी उसके बाद भी हम लोगों ने अपने उन्ही मालिकों के पास जाकर भीक मांगी कि भाई हमें उसी काम पर रख लो लेकिन हमारे ऐसे पूरे परिवार को रख लो resorted हमने शरण ली to their advice उन्ही की सलहा की यानि उन्ही के शरण में हम लोग गए and there begin और वहां शुरू हुआ for us हमारे लिए a new kind of bondage एक नए प्रकार की गुलामी share cropping और वो गुलामी क्या थी share cropping यानि के बटाई पर खेत जोतना बटाई पर फसल होगाना glad to be free यानि खुश हो कर to be free आजाद होने पर आजाद होने पर खुश हो कर some of us हमें से कुछ drifted और इधादर निकल लिये and gave way to every vagary of impulse and gave way और हमने रास्ता दी दिये मतलब कि हम जुग गए to every vagary हर सनक के सामने of impulse भावनाओं की that swept through us जो कि हमारे अंदर चाही हुई थी being held in the line of life being held यानि हम जगड़े हुए थे in the line of life जीवन रेखा में only cable by the necessity आवश्यक्ता से to work काम करने की and eat और खाने की confined for centuries confined हमको जगड़ कर रखा गया था for centuries सर्ताब्दियों तक to the life जीवन के में of the cotton field यानि कपास के खेतों में many of us हमें से बहुतों के पास possessed no feelings कोई भावना ही नहीं थी of family परिवार की home घर की community समुदाय की race प्रजाती की church चर्च की और progress या प्रगती की तो हमारी मानसिक्ता ऐसी हो गई थी कि शदाब्दियों तक तो हमको कपास के खेतों में गुलाम बना के रखा गया था तो अब हम लोगों के अंदर कोई भावना ही नहीं बची थी कि भाई हमारी भी घर हो परिवार हो समुदाय हो हम भी church जाएं हम भी तरक्की करें तो बहुत सारे लोगों के अंदर ऐसी कोई भावना थी ही नहीं we could scarcely believe scarcely मुश्किल से ही हमें मुश्किल से ही ये विश्वास हो पा रहा था that we were free कि हम आजाद हो गए थे and or our restlessness हमारी बेचैनी and incessant mobility incessant मने लगातार mobility मने घूमना और लगातार घूमना वर थे our name way तो अब हम जब आजाद हो गए तो पहरे तो विश्वास ही नहीं हुआ कि हम आजाद हो गए फिर हम लगातार इधर से उधर घूम कर ये टेस्ट कर रहे थे कि वास्तम में हमें आजादी मिली है क्या just as a kitten जैसे कि एक बिल्ली का बच्चा stretches यानि अंगडाई लेता है एंड यौन्स और जमाई लेता है after a long sleep एक लंबी नींद के बाद so इसी प्रकार thousands of us हमें से हजारों लोग tramped from place to place घूम्टने लग गए एक जगह से दूसरी जगह for the sheer sake of moving sheer माने केवल केवल घूमने की खातर looking देखने की खातर wondering सोचने की खातर landless upon the land यानि हम लोग जो के landless थे बिना जमीन वाले थे upon the land उस जमीन पर घूमने लगी हम लोग Arkansas, Missouri, Tennessee, Kentucky North Carolina, South Carolina Louisiana, Alabama, Mississippi, Georgia Virginia and West Virginia became the home states ये हमारे घर के राज्य हो गए of us freed blacks हम आजाद काले लोगों के तो फिर से आप नोट कर लीजेगा कि इन में से कौन सा आजाद काले लोगों का home state नहीं बना तो ये ये states बने इन 1890 अठारे सो नभ्य में हमने उस जगह को छोड़ा and kept afloat और घूमते रहे wandering घूमते हुए from Natchez to New Orleans Natchez से New Orleans तक from Mobile to Montgomery ये mobility भी होगा उसका उचारण मुझे exactly mobile या mobility है to Montgomery तक from Macon to Jacksonville Macon से Jacksonville तक from Birmingham to Chattanooga Birmingham से Chattanooga तक from Nashville to Louisville Nashville से Louisville तक from Memphis to Little Rock Memphis से लेकर Little Rock तक labouring मजदूरी करते हुए in the saw mills saw mills क्या होती है वो factory होती है जहाँ पेड़ों के बड़े-बड़े लठे होते हैं उनको काट-काट के तखते बनाए जाते हैं वो saw mills कहलाती है यानि लकड़ी की चिराई होती है तो उन लकड़ी की चिराई होने वाली मिलों में मजदूरी करते हुए ये टर्पेंटाइन केम्स ये टर्पेंटाइन केम्स होते हैं जहाँ पे तारपीन का तेल बनाया जाता है तो हम वहाँ पे मजदूरी करते रहे on the road jobs यानि सड़क पर जो हमको job मिल गए, काम मिल गए उन पर हम काम करते रहे working for men उन लोगों के लिए हम काम करते रहे who did not care जिनको कोई फर्क नहीं पढ़ता था if we lived or died कि हम जी रहे हैं या मर रहे हमारे जीने मरने से जिनको कोई फर्क नहीं पढ़ता था but who did not want लेकिन जो कि नहीं चाहते थे their business enterprises यानि उनके जो व्यवसाय हैं to suffer देरिंग मने सामना करते हुए the first decade पहले दशक्का of the 20th century बीसमी शक्ताब्दी के more than one and three quarter millions more मने ज्यादा one एक और three quarter means three quarter millions of us यानि एक और तीन चोथाई यानि पौने दो मिलियन और एक मिलियन में दस लाग होते हैं तो पौने दो मिलियन के लगभग of us हमें से abandoned उन्होंने छोड़ दिया the plantations यानि खेती बाड़ी को upon which जिनमें के we had been born हम लोग पैदा हुए थे यानि कुछ लोग फिर भी वहीं बने रहे लेकिन इतने लोगोंने उन खेतों को छोड़ दिया जहां पर हम पैदा हुए थे more than a million of us हमें से दस लाग से ज्यादा लोग roamed घूमते रहे the states राज्यों में of the south धक्षण के and the remainder of us और बाकी हमें से बचे हुए लोग drifted north उत्तर की ओर चले गए are women हमारी ओरतें fared easier fared मैंने उन्होंने उनको काम मिल गया easier आसानी से than we men जितना के हम पुर्षों को मर्दों को during the early days शुरुआती दिनों के दौरान of freedom आजादी के तो हम पुर्षों को मर्दों को तो इतनी आसानी से काम नहीं मिले शुरुआती दिनों में बलके हमारी जो ओरतें थी उनको आसानी से उनका काम चल गया on the whole क्योंकि कुल मिला कर their relationship उनका सम्मन्ध to the world संसार से was था more stable ज्यादा इस्थिर than ours हमारे सम्मन्धों से their authority उनकी जो ताकत थी was supreme वो सबसे उपर थी in most of the families ज्यादा तर परिवारों में in as much as क्योंकि ऐसा था के many of them उनमें से बहुत सारी औरतें हमारी जो निग्रो औरतें थी head worked उन्होंने काम किया था in the big houses बड़े बड़े घरों में of the lords of the land जमीन के मालिकों के बड़े घरों में and had learned और उन्होंने सीख लिये थे manners तोर तरीके had been taught उनको सिखाया जा चुका था to cook भोजन पकाना सिव सिलाई करना and nurse और बच्चों की और लोगों की देखभाल करना during slave days गुलामी के दिनों में they did not always belong to us वो हमेशा हमारी नहीं होती थी for क्योंकि the lords of the land जमीन के जो मालिक होते थे often took them अक्सर हमारी अरतों को ले जाते थे for their pleasure अपने मजे के लिए when a gang of us जब हम लोगों का एक समूम was sold बेचा जाता था from one plantation to another एक plantation से यानि एक खेती बाड़ी क्या जो farm है उससे दूसरे farm को बेचा जाता था our wives तो हमारी पत्निया would sometimes be kept उनको हमारी पत्नियों को कभी कभी रख लिया जाता था by the lords of the land जमीन के मालिकों के द्वारा and we men और हम जो पुरुष लोग होते थे would have two mates हम लोग उनको संबंद बनाने होते थे with whatever slave girl जो कोई भी गुलाम लड़की we chanced upon हमको मिल जाती थी because of their enforced intimacy because of means की वज़े से their उनकी enforced बने जबरदस्ती की intimacy धनिश्टता की वज़े से with the lords of the land जमीन के मालिकों से many of our women हमारी बहुत सारी औरत है जब वो इतनी बूड़ी हो जाती थी कि वो काम नहीं कर सकती थी were allowed तो भी उनको अनुमती मिल जाती थी to remain रहने की in the slave cabins गुलामों के cabins यानि वहाँ छोटे कमरे बना दिये जाते थे घर बना दिये जाते थे तो उन slave cabins में to tend यानि देखवाल करने के लिए generations पीडियों की of black children काले बच्चों के तो काले बच्चों की देखवाल करने के लिए वो औरतें वहीं बनी रहती थी they enjoyed वो आनन्द लेती थी a status एक ऐसी अवस्था का denied us जो के हम को नहीं मिलती थी men मर्दों को जो के हम मर्दों को ऐसी सहुलियत नहीं मिलती थी being called mammy इन बुढ़ी औरतों को mammy कहा जाता था and through the years और सालों के दोरान they become वो बन गई symbols प्रतीक of motherhood मात्रतों का retaining बनाए रखकर in their withered bodies अपने मुर्जाय हुए शरीरों में the burden बोजह of our folk wisdom हमारे जो लोक ग्यान था यानि फोक होता है लोगों का बिना पढ़े लिखे लोगों का wisdom ग्यान जो पीडी दर पीडी जाता है न जैसे हमारे लोग गीत हैं लोग साहित हैं तो हमारा जो लोग ग्यान है इनको पढ़ने लिखने की अनुवतितों थी नहीं गुलामों को तो इनकी अपनी जो culture है उनकी अपनी जो wisdom है अपनी कहानियां है अपने परंपराय है तो वो इन्हों ने ही बनाई रखा उसका पूरा बोजह इन्ही ओर्तों ने ढोई रखा running as arbiters running ये राज कर रही थी as arbiters यानि पंचों के रूप में या फिर mediators के रूप में in our domestic affairs हमारे घरेलू मामलात में until जब तक के we men were freed हम मर्दों को आजादी नहीं मिली and had moved और हम नहीं चले गए two cities शहरों में where जहां cash paying jobs cash में payment मिलना वाला यानि नगत पैसा मिलने वाले jobs काम enabled us उन्होंने हमें लायक बना दिया to become बनने के the heads of our own families अपने खुद के परिवारों का तो ये जो गुलाम होते थे इनको कोई पैसे वैसे नहीं दिये जाते थे बस खाना दे दिया और काम करवाते थे बहुत सारे आपको मिलेंगी poems भी मिलेंगी slaves dream एक बहुत अच्छी poem है जो एक गुलाम की व्यथा को दिखाती है आगे दिखते हैं economic and political power आर्थिक और राजनितिक ताकत of the south दक्षिन की is not held means नहीं रही है in our hands हमारे हाथों में we do not own banks हमारे पास bank नहीं है हम बैंकों के मालिक नहीं है iron या फिर हम लोहे के यानि लोहे की फैक्टरियों के मालिक नहीं है steel mills iron and steel mills के हम मालिक नहीं है हम ऐसे मलब काले लोगों के पास ये मिले नहीं है rail roads वो हमारे नहीं है office buildings यानि office की जो इमारते हैं वो हमारी नहीं है ships हमारे नहीं है warfs मलब जो घाट है जहांपर ये ships रहते हैं वो घाट भी हमारे नहीं है और power plants नहीं है there are some few of us हमें से कुछ लोग है who operate जो चलाते हैं small छोटे छोटे grocery stores यानि रोजमरा की चीजों के store यान दुकाने barber shops नाई की दुकाने बाल काटने की दुकाने grooming houses यानि कमरे किराए पर देने वाले घर burial societies यानि शबों को दफ्राने वाली जो शब मतलब कबरिस्तान है उनको चलाते हैं and undertaking establishment और मतलब हम establishments यानि घर बनाने का ऐसा काम करते हैं but none of us लेकिन हमें से किसी के पास भी नहीं owns यानि मालिकाना हक है any of the basic industries किसी भी मूल भूत उद्द्योग का that shape the course जो कि रास्ता बनाते हैं of the south दक्षन का यानि दक्षन का जो अमेरिका है नौर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका आपको मालूम ही है तो जो दक्षन अमेरिका है उसका जो रास्ता बनाते हैं या उसको संभालते हैं ऐसे किसी उद्द्योग के हम मालिक नहीं है such as जैसे कि mining यानि खदाने है lumber यानि कि लकडी का जो काम है लकडी की मिले है textile कपड़ों की मिले है oil तेल मिले है transportation यातायाद का व्यवसा है और electric power या फिर बिजली की बिजली का जो भी अवसा है या बिजली की जो भी कारखाने है so अताय in the early spring शुरुआत के spring में यानि बसंद के मौसम में when the rains have ceased जब बरसात रुख जाती है and ground is ready और जमीन तयार होती है for flowing जोतने के लिए we present ourselves हम प्रस्तुत करते हैं अपने आपको to the lords of the land जमीन के मालिकों के सामने and ask और हम उनसे कहते हैं to make a crop यानि के हम भसल उगालें उनके लिए we sign a contract हम एक समझोते पर हस्ताक्षर करते हैं usually prior our contracts are oral हमारे जो समझोते होते हैं वो मौखिक होते हैं मतलब sign wine नहीं होते लिखित में नहीं होते मौखिक होते हैं which allows us जो के हम को allow करता है अनुमती देता है to keep रखने का one half आधी of the harvest फसल को after all debts are paid यानि जब सारे रिंड चुक जाते हैं रिंड चुकाने में ही चली जाती है सारी फसल तो बचता क्या है लोगों को if we have worked अगर हमने काम किया है upon these plantations इन खेतों पर before पहले से we are legally bound तो हम कानूनी रूप से बंधे होते हैं to plant यानि फसल बोने के लिए tend उसकी देखवाल करने के लिए and harvest और काटने के लिए another crop एक और फसल if we should escape और अगर हम निकल जाएं to the city शहर को to avoid बचने के लिए paying चुकाने से our mountain debts हमारे पहाड जैसे रिनों को कर्जों को white policeman तो गोरे पुलिस वाले track us down हमको धून लेते हैं and ship us back और हमको वापस भेज देते हैं to the plantation उन्हीं खेतों पर the lords of the land जमीन के मालिक assign us हमको देते हैं 10 और 15 acres 10 या 15 acres of soil जमीन already bled जो के पहले ही bled बने खून बहा चुकी है या निचोड चुकी है of its fertility उसकी उपजाउपन से यानि पहले ही उसका उपजाउपन का खतम हो चुका होता है निचोड़ा जा चुका होता है through generations of abuse यानि पीडियों के abuse मने दुरुपयों से यानि इतनी ज्यादा फसलें उगाई हैं और इतने गलत तरीके से होगाई है कि वो मिट्टी बिल्कुल निचोड चुकी है तो ऐसी 10-15 एकर जमीन हमको दे दी जाती है they advance us वो हमको देते हैं advance में one mule एक घोड़ी one plow एक हल seed, bees, tools कुछ यंत्र, औजार fertilizer, khad, clothing, कपड़े, and sorghum sorghum चारा होता है molasses और good गुड़े अखांड होता है ये सब बस वो हमको provide कराते है if we have been lucky अगर हम भगेशाली रहे हों, खुशनसीव रहे हों the year before maybe we have saved यानि the year before मने पिछले साल अगर हम थोड़े से खुशनसीव रहे हों maybe we have saved तो हमने बचा लिये हों a few dollars, कुछ डॉलर to tide us, जो के हमको बचाए रखें, हमारा काम चला दें, through the fall month, यानि पतज़ड के महीनों के दोरान, but spring finds us, लेकिन बसंत आते आते क्या होता है, हम लोग begging, भीख मांगने लगते हैं, an advance credit यानि advance में थोड़ा पैसा लेने की, from the lords of the land, जमीन के मालिकों से, और एक बार जो करजा लिया, तो फिर वो करजा कभी खतम नहीं होता, जैसा के आपने आपने आमारे यहां फिल्मों में भी देखा होगा, या प्रेम चंद के उपन्यासों में पढ़ा होगा, कि गरीब किसान जब एक बार करजा लेता है, तो उसकी पीडियां गुजरदाती हैं, लेकिन करजा खतम नहीं होता, तो ऐसा ही कुछ इनके साथ होता है, अब पैसा नहीं है, तो उनसे भीख मांगना ही पड़ता है, थोड़ा सा हमें, advance credit दे दीजे, फसल आने पर चुका द हैं, rule our lives, हमारे जिंदगी पर राज करते हैं, contrary, यानि विरुद्ध to popular assumption, popular मने लोग पर है, assumption मने जो विचार होता है, कलपना है, यानि जो लोगों की कलपना है, cotton is a queen, जो कपास है, वो एक रानी है, not a king, नके एक राजा, यानि लोग तो ये मानते हैं, जो cotton है, वो राजा ह कहलाते हैं, लेकिन इसके विपरीत, contrary माने विपरीत, तो इस कलपना के विपरीत, जो cotton है, वो रानी है, नके राजा, kings are dictatorial, राजा जो होते हैं, वो तानाशाह होते हैं, cotton और ये जो कपास है, is not only dictatorial, ये केवल dictatorial नहीं है, केवल तानाशाह नहीं है, बट self-destructive, लेकिन आत् भी है, खुद को बरबाद करने वाली भी है, an imperious woman, ये एक ऐसी imperious मने ताकतवर औरत है, जो कापास है, in the throes, जो कि कश्ट में रहती है, of constant childbirth, लगातार बच्चे पैदा करती रहती है, a woman, एक ऐसी औरत, who is driven, जो कि मजबूर होती है, by her greedy passion, अपनी लालच की जो भावना है अपनी लालच की भावना के हाथों मजबूर होती है, to bear, बने पैदा करने के endless bills, यानि endless bills of cotton, bills मने गठ्रियां of cotton, रूई की, तो cotton की जो खेती है, लगातार होती रहती है, जैसे कि एक औरत है, जो लगातार बच्चे पैदा करती रहती हो, दो, यद्यपी, she well knows, वो अच्छ रहती है, to give birth, जन देना to her fleecy children, अपने fleecy children, fleece, उन को बोलते हैं, तो जो कपास है, जो उसके fleecy children है, वो जो उन है, या जो रेशे निकलते हैं, तो अपने रेशे वाले बच्चों को जन देते देते, वो मर जाएगी, वो जानती है, उसके बावजूद, वो बच्चों को ज जन देती ही रहती है, if we black fog, अगर हम काले लोग had only to work, अगर हमें केवल काम करना होता, to feed, यानि भोजन कराने के लिए, the lords of the land, जमीन के मालिकों को, यानि केवल जमीन के मालिकों को चुगाने के लिए ही, अगर हमें काम करना होता, to supply delicacies, यानि केवल delicacies मनें, व्यंजन, खा जाने के लिए, as did the slaves, जैसा के गुलाम किया करते थे, of old, पुराने, for their masters, अपने मालिकों के लिए, our degradation, तो हमारा पतन upon the plantations, इन खेतों पर, would not have been, नहीं होता, the harvest, फसल, would not have been the harvest, form of human servitude, यानि इन्सानों की गुलामी का, the world has ever known, जो के संसार ने हमेशा जाना है, यानि अगर केवल खाने की चीज़ों की खेती हमें करनी होती, तो इतनी हालत खराब ना होती, गुलामों की, जैसा के संसार ने जाना है, वैसी हालत खराब ना होती, but we had to raise, लेकिन हमें क्या करना प परती थी cotton यानि रूई का पास to close the world पूरे संसार को कपड़े पहनाने के लिए cotton meant money और रूई का मतलब था पैसा and money meant power और पैसे का मतलब था ताकत and authority और authority वो भी ताकत होती है and prestige और सम्मान authority अधिकार भी बोलते हैं तो जिसके पास पैसा है उसके पास ताकत है उसके पास अधिकार है उसके पास सम्मान है तो इसलिए ये जो जमीन के मालिक होते थे वो कपास की खेती करवाते थे to plant vegetables यानि सबजियां उगाना for our tables हमारी मेजों के लिए हमारे खाने के लिए was often forbidden एकदम अक्सर उसकी मनाही होती थी यानि हम अपने खाने के लिए भी फसलें नहीं उगा पाते थे सबजियां नहीं उगा सकते थे for क्योंकि raising a garden एक बगीचा उगाने से narrowed कम हो जाता था the area शेत्रफल जगह to be planted जिसमें उगाया जाना था in cotton तो अगर हम थोड़ा बहुत अपने लिए कहते थे कि हम यहां अपने लिए सब्जियां उगा लें खाने के लिए तो मालिक मना कर देते थे क्योंकि अगर हम अपने लिए सब्जियां उगाएंगे तो जगह कम पड़ जाएगी उनकी कपास की खेती करने के लिए तो यह मना कर दी जाते थी अनुमती नहीं दी जाती थी the world demanded cotton संसार की मांग थी कपास के लिए and the lords of the land और जो जमीन के मालिक होते थे ordered वो आग्या देते थे more acres to be planted कि ज्यादा से ज्यादा एकर में plantation किया जाए यानि कपास के पौधे होगा आए जाए planted right up to our door steps और बिल्कुल हमारे दर्वाजे की सीडियों तक कपास के पौधे लगा दिये जाते थे यानि बिल्कुल हम चाहें कि अपने दर्वाजे के पास भी सबजियां होगा लें तो वो भी नहीं बिल्कुल दर्वाजे के पास तक कपास के पेड़ों लगा दिये जाते थे पिरदई and bloody और खुनी यानि जो कपास रानी है वो इतनी बेरहम बन गई कि हम लोगों का खुन पी गई और हमारी बड़ी दुरदशा हो गई आपने बहुत सारी कहानियां बहुत सारी पोइम्स हैं लिटरेचर में जो पढ़ी होंगी और नहीं पढ़ी हैं तो आप कुछ पो लोगों की क्या दुरदशा रही है यूरोप में अमेरिका में ये इसकी एक छोटी सी जलक आपको यहां इस निवंद में देखने को मिली और कोई भी निवंद कोई भी कहानी या कोई भी उपन्यास उनकी उस दुरदशा को शत प्रत्शत नहीं दिखा सकता जो कि उन्होंन जाते हैं धन्यवाद